आप सभी का एक बार फिर स्वागत है एस पी एन नाइन के इस खास कार्यक्रम में और मैं हूं आपके साथ फरहान। आम आदमी पार्टी पर डर का एक साया है, डर है उनके दिमाग में एक। संजय सिंह को देखा किस प्रकार कह रहे थे कि प्रदर्शन शांत कर देना चाहिए shaheen bagh की जनता को, कहीं हिंसा की घटनाएं और भी न सामने आने लगें और भी हिंसा की घटनाएं, घटनाओं को अंजाम न दिया जाने लगे। यह डर है आम आदमी पार्टी में। इस वक्त भी आम आदमी पार्टी चुनाव आयोग के पास गई है और अपनी एक अर्जी दी है। उन्होंने कहा है कि दिल्ली विधानसभा चुनावों के चलते भारतीय जनता पार्टी किसी न किसी तरह के घटनाक्रम को अंजाम देने वाली है। वहां हिंसा की घटना और भी देखने को मिलेंगी, हिंसाएं और भी बढ़ेंगी। जिस तरह shaheen bagh में दो राउंड फायरिंग की गई है कपिल गुर्जर द्वारा और गोपाल शर्मा द्वारा जामिया के छात्रों पर हमला किया गया है, वह बेहद ही निंदनीय है और उसको देखकर हमें भय है कि आने वाले समय में भारतीय जनता पार्टी के द्वारा ही ऐसी घटनाओं को अंजाम दिया जाएगा। यह आम आदमी पार्टी ने जो स्टैंड लिया है वह बेहद ही महत्वपूर्ण है और भारतीय जनता पार्टी को इस पर आपत्ति भी जरूर होगी। आम आदमी पार्टी का सीधे तौर पर कहना है कि दिल्ली में गोलीबारी की यह दो घटनाएं सामने आई हैं, यह दो आतंकी घटनाएं सामने आई हैं। इससे पहले चाहे वह जे एन यू में घुसकर पीटा जाना हो छात्र छात्राओं को, यह इन घटनाओं को अंजाम देने में कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी का हाथ है और उन्हें डर है कि आने वाले समय में दिल्ली हिंसा की लपटों पर न घिर जाए, हिंसा की चपेट में न आ जाए, इसलिए वह चुनाव आयोग के पास गए हैं। अब वह चुनाव आयोग के पास गए हैं, आखिरकार चुनाव आयोग इस पर क्या अपना फैसला सुनाएगा, यह भी सोचने वाली बात है। इससे पहले भी anurag thakur के संबंध में भी चुनाव आयोग के पास अर्जी दी गई थी, याचिका दी गई थी। चुनाव आयोग ने क्या फैसला लिया? हद से ज़्यादा अड़तालीस घंटे का प्रतिबंध लगाते हैं या चार दिन का प्रतिबंध लगा दिया जाता है। क्या इतना काफ़ी है? एक मास्टरमाइंड जो सामने बैठा हुआ है, क्या उस पर प्रतिबंध लगा देने से इस तरह की घटनाएं रुक जाएंगी? बिल्कुल भी नहीं रुकेंगी, बल्कि वह मास्टरमाइंड तो जैसे डोर टू डोर कैंपेन चल रहे हैं उसके माध्यम से भी लोगों से मुलाकात कर सकता है। और क्या केवल anurag thakur ही मास्टरमाइंड हैं? क्या पूरी टीम, भारतीय जनता पार्टी की पूरी टीम इस तरह की घटनाओं में प्रत्यक्ष रूप से शामिल नहीं है? यह भी एक सवाल उठता है बार-बार। क्या anurag thakur ही लंबे समय से इस तरह के बयान देते नजर आ रहे हैं? बिल्कुल नहीं। यदि आप गृह मंत्री अमित शाह के बयान सुनेंगे तो वह भी shaheen bagh के संबंध में इतने विवादित बयान दे चुके हैं लगातार कि जरूर कहीं ना कहीं जो इस वक्त बहुसंख्यक आबादी का युवा है उसका ब्रेन वॉश किया जा रहा है और उसके दिमाग में यह बात डाली जा रही है कि अल्पसंख्यक समुदाय के लोग देश के सांप्रदायिक सौहार्द को बिगाड़ने की कोशिश कर रहे हैं।
यह बातें बिल्कुल सामने आ रही हैं स्पष्ट तौर पर। यहाँ पर हम बता दें, आम आदमी पार्टी के मुख्य चुनाव आयुक्त सुनील अरोड़ा को आम आदमी पार्टी ने मुख्य चुनाव आयुक्त सुनील अरोड़ा है, उनको पत्र लिखकर कहा है कि पार्टी को अपने स्रोतों से पता चला है, यानी कि आम आदमी पार्टी ने अपने सूत्रों से पता लगाया है कि दिल्ली में कानून व्यवस्था बिगाड़ने तथा स्वतंत्र एवं निष्पक्ष चुनाव में बाधा डालने के लिए कुछ खास असामाजिक तत्व कुछ खास राजनीतिक दलों के साथ मिली भगत कर अशांति एवं हिंसा फैलाने की साजिश कर रहे हैं। कुछ खास राजनीतिक दल असामाजिक तत्वों के साथ मिलकर यहाँ का सौहार्द बिगाड़ने की कोशिश कर रहे हैं, हिंसा फैलाने की कोशिश कर रहे हैं। यह आरोप है आम आदमी पार्टी का। आप खौफ देख सकते हैं, खौफ आम आदमी पार्टी के भीतर कि एक और संजय सिंह यह भी कहते हैं shaheen bagh की जनता से कि आप आंदोलन ही बंद कर दीजिए, कई हिंसा की घटनाएं और सामने ना आए। यह इस तरह का खौफ है कि आज आप आतंकवादियों से डर चुके हैं, आप अपनी मुहिम को बंद कर रहे हैं जो मुहिम संविधान को बचाने के लिए चलाई जा रही है, उस मुहिम को ही आपने खत्म कर दिया है। आखिर यह कैसे मुमकिन है? क्या देश के संविधान से बढ़कर वह असामाजिक तत्व हो जाते हैं जो देश के सांप्रदायिक सौहार्द को बिगाड़ रहे हैं? उनको गिरफ्तार करने के बजाय, मास्टरमाइंड को ढूंढने के बजाय यह कहा जा रहा है कि एक आंदोलन को बंद कर दीजिए। यह बहुत ही निंदनीय है। इस संबंध में आपकी राय महत्वपूर्ण है। अपनी राय देना बिल्कुल भी ना भूलें। कार्यक्रम को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर दें। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए, धन्यवाद।